दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले एक बड़ी और लेटेस्ट update के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन को लेकर मुख्यमंत्री की अध्यक्षता के अंदर आज एक बैठक बुलाई गई थी, जिसके बारे में जानकारी आप सभी को आज के अलग अलग समाचार पत्रों में भी दी गई थी। आज होने वाली बैठक को लेकर बताया गया था कि नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर मंजूरी मिल सकती है। साथ ही साथ इसके अलावा और भी बहुत सारे मुद्दे थे, जैसे कि अगर बात की जाए नए शिक्षा सेवा आयोग के अलावा नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती, टीजीटी पीजीटी, या फिर अगर बात की जाए शिक्षा मित्रों के मानदेय बढ़ाए जाने के संबंध में। अभी अभी बड़ी update यह है कि नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर आयोजित की गई बैठक के बारे में कैबिनेट की बैठक खत्म हो चुकी है और इस बैठक में कौन-कौन से फैसले लिए गए उसकी सूची जारी कर दी गई है। वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले दी जाए। यहाँ पे दोस्तों आप सभी के सामने कैबिनेट बैठक को लेकर जो आयोजन देखने के लिए मिलेगा उससे संबंधित इमेजेस देखने के लिए मिल जाती हैं। CM YOGI की अध्यक्षता के अंदर आज ये कैबिनेट की बैठक देखने के लिए मिली। अब अगर बात की जाए मुद्दों के बारे में तो यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलता है कि CM YOGI की मंत्रिमंडल की बैठक लेकर यहाँ से अब खत्म हो चुकी है। उसमें कुछ मुद्दे रखे गए थे, उसके संबंध में यहाँ से लगभग सत्रह प्रस्तावों को मंजूरी दे दी गई है। ये सभी के सभी सत्रह प्रस्ताव आप सभी के सामने हैं, आप लोग इनको पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं। इसके अंदर अगर बात की जाए मुद्दों के बारे में तो यहाँ पे उनकी तरफ से नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर CM YOGI के माध्यम से आज कैबिनेट बैठक के अंदर कोई मंजूरी नहीं दी गई है। यानी कि जानकारी देखने के लिए मिली है कि कैबिनेट के माध्यम से सत्रह के सत्रह जो प्रस्ताव आप सभी को देखने के लिए मिलते हैं वो सभी अलग-अलग मुद्दों से संबंधित हैं। लेकिन यहाँ पर अगर बात की जाए आप सभी के लिए नए शिक्षा सेवा आयोग के बारे में, नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, UP TGT PGT या फिर इसके अलावा शिक्षा मित्रों के मानदेय बढ़ाए जाने को लेकर, जिसके बारे में जानकारी समाचार पत्रों के माध्यम से भी दी गई थी, इनमें से किसी भी मुद्दे को लेकर कैबिनेट ने अपनी मंजूरी नहीं दी है या फिर कैबिनेट में पेश नहीं किए गए हैं। फिलहाल जो कैबिनेट बैठक देखने के लिए मिली थी वो खत्म हो चुकी है और उसके बाद से नए शिक्षा सेवा आयोग का इंतजार करने वाले अभ्यर्थियों का इंतजार और ज़्यादा बढ़ा गई है। अब इसके लिए फिर से इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि जब अगली बैठक होगी तभी नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन होगा। क्योंकि आप जानते हैं कि 24 जुलाई को हाई कोर्ट में सुनवाई भी होने वाली है। उससे पहले CM YOGI कब तक इस मुद्दे पे अपना अंतिम निर्णय लेते हैं, देखना दिलचस्प होगा। कोई भी रियल ऑथेंटिक update होगी सबसे पहले आपको इसी चैनल के माध्यम से दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें।